Hello everyone, my name is Pranjal Kalita और मैं स्वागत करता हूं आप लोगों का CorporateJunkies के एक और वीडियो में। और ये जो वीडियो है इसमें आपको काफ़ी सारी गुड न्यूज़ देखने को मिलेगा रिगार्डिंग दी TCS, ओके, और रिगार्डिंग दी TCS employees, ठीक है। सो, अभी हम जानते हैं कि रिसेशन का टाइम चल रहा है जहाँ पे जो बाकी कंपनीज है IT sector में वो अपने एम्प्लॉयज़ को निकालने में लगी हुई है। बट ऐसे सिचुएशन में भी इंडिया की जो लार्जेस्ट कंसल्टेंसी प्रोवाइडिंग कंपनी है TCS, उन्होंने अपने एम्प्लॉयज़ को गुड न्यूज़ दिया है। सो रिसेंटली अभी जो TCS के जो ग्लोबल HR हेड है milind lakkad, उन्होंने ऑफिशियल स्टेटमेंट दिया है और उनके स्टेटमेंट में कुछ ऐसी चीज़ें थी, तीन चार चीज़ें जो एक गुड न्यूज़ की तरह निकल के आई है सभी TCS के एम्प्लॉयज़ के लिए। तो वो क्या थी मैं वन बाय वन डिस्कस करने वाला हूँ। सो, आने वाले ईयर में मतलब FY24 में TCS 46,000 न्यू जॉइनर्स को हायर करने का सोची है। और इसके अलावा जिन्होंने ऑलरेडी हायरिंग प्रोसेस को कंप्लीट कर लिया है या फिर वो अपने ऑफर्स का वेट कर रहे हैं, उनको भी वो जल्दी ऑनबोर्ड करने वाले हैं। हाँ, बट उन्होंने ऑफिशियली बोला है कि यहाँ पे ऑनबोर्डिंग में आपको दो से लेकर तीन महीने तक का डिले देखने को मिल सकता है। अब इसके अलावा अगर मैं बात करूँ सेकंड गुड न्यूज़ की, तो जो सेकंड गुड न्यूज़ है वो उन सभी एम्प्लॉयज़ के लिए है जो TCS में ऑलरेडी काम कर रहे हैं, मतलब TCS के सभी existing employees के लिए। और ये न्यूज़ है रिगार्डिंग दी salary hike. तो इस वाले क्वार्टर का मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ कि FY23 में आपको कितना ज़्यादा हाइक देखने को मिलेगा। तो ये थंबनेल है, आप मेरे वीडियो सेक्शन में जाके देख सकते हो। TCS के ग्लोबल HR है, उन्होंने ऑफिशियल स्टेटमेंट दिया कि आने वाले टाइम में भी आपको salary hike देखने को मिलेगा। टॉप परफॉर्मर्स के लिए आपको 12 से लेकर 15% तक का salary hike देखने को मिल सकता है। वही अगर मैं बात करूँ जो लोअर लेवल्स का, मतलब जिनको कम रेटिंग मिला है, उनका जो salary hike रहेगा वो आपका 0.5% से लेके 8% के बीच में रह सकता है। और इसी के बाद अगर मैं बात करूँ हमारे थर्ड न्यूज़ की, जो कि एक गुड न्यूज़ है सभी TCS के एम्प्लॉयज़ के लिए, वो है रिगार्डिंग योर variable पे। और यही आपका दो पार्ट में डिवाइडेड है। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे जूनियर लेवल्स का, up to level of C2, जहाँ पे आपको यहाँ पे ट्रेनीज और एनालिस्ट देखने को मिल जाते हैं, तो उन सबको फुल variable पे मिलने वाला है, मतलब 100% variable पे मिलने वाला है। वही अगर मैं बात करूँ यहाँ पे मिड लेवल या फिर सीनियर लेवल एम्प्लॉयज़ की, तो up to the level of C3A, जहाँ पे आपको कंसल्टेंट या फिर associate consultant, assistant consultant, principal consultant वगैरह वाले पोजीशन देखने को मिल जाते हैं, तो उन सभी को भी variable पे मिलेगा इस साल पे, बट वो डिपेंड करेगा performance of your business unit. तो यहाँ पे अच्छी चीज़ है सभी जूनियर लेवल एम्प्लॉयज़ के लिए, मतलब ट्रेनीज के लिए या फिर एनालिस्ट के लिए, उन सबको 100% यहाँ पे variable पे देखने को मिल जाएगा और जल्दी मिल जाएगा। तो इस तरह के कुछ न्यूज़ निकल के आई है सभी TCS के एम्प्लॉयज़ के लिए, जो कि एक काफ़ी अच्छी चीज़ है, क्योंकि अभी जो सिचुएशन है वो टफ है सभी कंपनीज़ के लिए और उनके एम्प्लॉयज़ के लिए। तो ऐसी सिचुएशन में भी अगर TCS अपने एम्प्लॉयज़ के लिए सब सोच रही है तो काफ़ी अच्छी चीज़ है। तो यही कुछ अपडेट है जो मैं आप लोगों को देना चाहता था। तो I hope कि आप लोगों को समझ आया होगा। तो आज के लिए गाइस इतना ही, हम फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय और जय हिंद।